हेलो दोस्तों, जैसे कि आप सबको बताया, हमने problem based on number unit चला रखी है, जो बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है। कल हमने इसका पहला टॉपिक नंबर सीरीज किया, आज हम इसका दूसरा टॉपिक मिसिंग नंबर करेंगे और कल हम इसका टॉपिक ओड वन आउट करेंगे। जैसे कि आपने कल वीडियो देखी होगी नंबर सीरीज की, जैसा भी आपको लगा है उसके कमेंट सेक्शन में जरूर बताया करें। आज हम मिसिंग नंबर करेंगे, जैसा भी आप सबको लगेगा हमारा पढ़ाना वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। अब हम मिसिंग नंबर चैप्टर स्टार्ट करते हैं। हम पहले मिसिंग नंबर के मैट्रिक्स फॉर्म के क्वेश्चंस करेंगे। मैट्रिक्स फॉर्म के क्वेश्चन करने के लिए हमारे पास तीन ट्रिक होती है। हमें सबसे पहले देखना होगा इन कॉलम का योग सेम तो नहीं है, या फिर हमें देखना होगा इन रो का योग सेम तो नहीं है। दूसरी ट्रिक होती है हमारे पास कॉलम मेथड से करने की। हो सकता है पहले और दूसरे कॉलम से तीसरा कॉलम बन रहा हो, हो सकता है पहले और तीसरे कॉलम से दूसरा कॉलम बन रहा हो, हो सकता है तीसरे और दूसरे कॉलम से पहला कॉलम बन रहा हो। तीसरी ट्रिक होती है हमारे पास रो से करने की। हो सकता है पहली और दूसरी रो से तीसरी रो बन रही हो, हो सकता है दूसरी और तीसरी रो से पहली रो बन रही हो, हो सकता है पहली और तीसरी रो से दूसरी रो बन रही हो। अब हम क्वेश्चंस करते हैं। सबसे पहले हमें मिसिंग नंबर के मैट्रिक्स फॉर्म के क्वेश्चंस में सम का लॉजिक लगाना चाहिए। छह और दो आठ और चार बारह, देखते हैं क्या इसका भी योग बारह है। छह और चार दस और दो बारह, इसका भी योग बारह, इसका भी योग बारह, हो सकता है इसका भी योग बारह हो। चार और दो छह, बारह करने के लिए हमें कितना ऐड करना होगा, हमें छह जोड़ना होगा। क्या हमारे ऑप्शन में छह है? जी बिल्कुल, इसका आंसर छह है। मिसिंग नंबर के मैट्रिक्स फॉर्म को क्वेश्चंस करने के लिए सबसे पहले हमें सम देखना होगा। छह और दो आठ और चार बारह, छह और चार दस और दो बारह, हो सकता है इसका भी योग बारह हो। चार और दो छह और छह बारह, इसका आंसर छह। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अब सबसे पहले हमें योग चेक करना है। नौ और चार तेरह और छह उन्नीस, आठ और तीन ग्यारह और छह सत्रह। इसमें योग का मेथड अप्लाई नहीं हो रहा है। हो सकता है रो का योग हो। बीस और आठ अट्ठाईस और चार बत्तीस, पंद्रह और तीन अट्ठारह और नौ सत्ताईस, इसमें भी योग नहीं चल रहा है। अब हो सकता है पहले और दूसरे कॉलम से तीसरा कॉलम बनाया गया हो। चार और आठ से बीस कैसे बनेगा, अब हमें ये सोचना है। हो सकता है आठ गुणा दो प्लस चार, आठ दूनी सोलह और चार बीस, तीन गुणा दो प्लस नौ, तीन दूनी छह और नौ पंद्रह। इसमें ये लॉजिक मिला है, दूसरे रो में दो से मल्टीप्लाई करके पहला, दूसरे कॉलम में दो से मल्टीप्लाई करके पहला कॉलम जोड़ रखा है। आठ दूनी सोलह और चार बीस, तीन दूनी छह और नौ पंद्रह। इसका मतलब छह गुणा दो, छह दूनी बारह और छह अट्ठारह, इसका आंसर। अब हम दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। ये तीसरा क्वेश्चन था। दूसरा क्वेश्चन थोड़ा सा स्पेशल क्वेश्चन है क्योंकि इसमें फोर बाय थ्री की मैट्रिक्स है, चार रो है और तीन कॉलम है। ऐसे क्वेश्चंस में एक स्पेशल ट्रिक होती है, पहले तीन रो को मिलाकर चौथी रो बनाई जाती है। अब हमें यह देखना होगा पहले तीन में क्या कर रखा है जो चौथी रो बन जाए। अट्ठारह, पैंतीस और सात से कैसे बनेगी, मल्टीप्लाई करना होगा, उनका वर्ग करके जोड़ना होगा या घटाना होगा। अगर हम इसमें ध्यान से देखते हैं, पैंतीस और सात बयालीस, फोर्टी टू, फोर्टी टू माइनस अट्ठारह, ट्वेंटी फोर। देखिए ध्यान से, पैंतीस और सात बयालीस, बयालीस माइनस अट्ठारह, ट्वेंटी फोर। देखते हैं क्या यही लॉजिक अगले कॉलम में भी है। Twenty five plus twenty three, forty eight, forty eight minus sixteen, thirty two. जी बिल्कुल यही हो रहा है, दूसरी रो में तीसरी रो को जोड़कर पहली रो घटाकर हमें मिल रहा है। पैंतीस और सात बयालीस माइनस अट्ठारह कितना हुआ चौबीस, पच्चीस प्लस तेईस अड़तालीस माइनस सोलह बत्तीस। अब हमें ये देखना है, माना यहां से x है, x में अट्ठावन जोड़ने पर और सात घटाने पर पैंसठ आना चाहिए। X plus अट्ठावन माइनस सात बराबर पैंसठ, और हमें x निकालना है। हमने सात को उधर ले गए, पैंसठ माइनस सात प्लस सात, यहाँ माइनस था उधर जाके प्लस, ये प्लस है उधर जाके माइनस, अट्ठा पैंसठ और सात बहत्तर माइनस अट्ठावन, x की वैल्यू आई फोर्टीन। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर आया फोर्टीन। देखिए दोबारा ध्यान से समझिए, पैंतीस और सात बयालीस माइनस अट्ठारह चौबीस, पच्चीस और तेईस अड़तालीस माइनस सोलह बत्तीस। अब हमें ऐसा नंबर ढूंढना होगा जिसमें अट्ठावन जोड़कर और सात घटाने पर पैंसठ आएगा। हमने माना वह नंबर x है, x plus अट्ठावन माइनस सात बराबर पैंसठ, इससे हमारा आंसर फोर्टीन आया। अगला क्वेश्चन, ये भी एक स्पेशल क्वेश्चन है क्योंकि इसमें भी फोर बाय थ्री की मैट्रिक्स है। देखिए अब इन तीन रो को मिलाकर चौथी रो बन रही होगी। अब क्या करना होगा, कहीं मल्टी पैंतीस बनाना है, कहीं मल्टीप्लाई तो नहीं है, फोर एट जा thirty two plus three thirty five, यानी चार गुणा आठ प्लस तीन, चार अट्ठे बत्तीस और तीन पैंतीस। क्या यही कंडीशन यहाँ है, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू प्लस सेवन फोर्टी नाइन, सात छंग बयालीस और सात उनचास। ऐसे ही इसमें नाइन एट जा seventy two plus nine eighty one, नौ अट्ठे बहत्तर और नौ इक्यासी। इस क्वेश्चन का आंसर इक्यासी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
हम चार क्वेश्चंस कर चुके हैं, अब आगे के क्वेश्चंस करते हैं। देखिए पांचवा क्वेश्चंस भी स्पेशल क्वेश्चंस है, किस लिए? क्योंकि इसमें फोर बाई थ्री की मैट्रिक्स बन रही है, फोर रो थ्री कॉलम, इसका मतलब इन तीन रो को मिलाकर चौथी रो बन रही होगी। देखते हैं कैसे बनेगी। सात की मल्टीप्लाई पांच में करते हैं अगर हम, सात पंजे पैंतीस, और पैंतीस की मल्टीप्लाई तीन में करते हैं एक सौ पांच, ऐसे तो नहीं बन रही है। हो सकता है इनका वर्ग करके जोड़ रखा हो, सात का वर्ग उनचास, पांच का वर्ग पच्चीस और तीन का वर्ग नौ। देखो तीन का वर्ग नौ, पांच का वर्ग पच्चीस, सात का वर्ग उनचास, इन तीनों को जोड़कर तिरासी बन रहा है। देखते हैं इसमें भी यही कंडीशन आएगा, छह का वर्ग छत्तीस, चार का वर्ग सोलह और दो का वर्ग चार, सोलह और चार बीस और छत्तीस छप्पन। जी बिल्कुल, इनमें वर्ग करके जोड़ जोड़ने से चौथी रो बन रही है। जैसे यहाँ पर सात का वर्ग उनचास, पांच का वर्ग पच्चीस, तीन का वर्ग नौ, इन तीनों को जोड़ने पर तिरासी बना। ऐसे ही छह का वर्ग छत्तीस, चार का वर्ग सोलह, दो का वर्ग चार, इन तीनों को जोड़ने पर छप्पन बना। अब ऐसे ही आठ का वर्ग चौंसठ, नौ का वर्ग इक्यासी और वन का वर्ग वन, इन तीनों इन तीनों को जोड़ने पर इन तीनों को जोड़ने पर इक्यासी, sixty four, one, four five six, one forty six इस क्वेश्चन का आंसर आया। दोबारा समझिए, इन तीनों नंबर का वर्ग करके जोड़ने पर चौथी रो बन रही थी। सात का वर्ग उनचास, पांच का वर्ग पच्चीस, तीन का वर्ग नौ, एट्टी थ्री, छह का वर्ग छत्तीस, चार का वर्ग सोलह, दो का वर्ग चार, सोलह चार बीस और छत्तीस छप्पन। ऐसे ही इसमें आठ का वर्ग, नौ का वर्ग, एक का वर्ग, वन फोर्टी सिक्स इस क्वेश्चन का आंसर। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देखना होगा क्योंकि इसमें ये सभी वर्ग देख रखे हैं। छह का वर्ग, चार का वर्ग, दो का वर्ग, पांच का वर्ग, तीन का वर्ग, तीन का वर्ग, एक का वर्ग, आठ का वर्ग, छह का वर्ग। अब क्या का वर्ग रखना होगा इस चीज को समझते हैं। यहाँ छह का वर्ग, यहाँ चार का वर्ग, दो घटा, यहाँ चार का वर्ग, यहाँ दो का वर्ग, दो घटा, यहाँ पांच का वर्ग, यहाँ तीन का वर्ग, दो घटा, यहाँ तीन का वर्ग, यहाँ एक का वर्ग, दो घटा। अब ऐसे ही यहाँ आठ का वर्ग, यहाँ छह का वर्ग, दो घटा। अब ऐसे ही दो घटाना होगा, यहाँ छह का वर्ग और यहाँ चार का वर्ग, यानी सोलह इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन को <clears throat> सोल्व करते हैं। पाँच नौ छत्तीस, सात छः छत्तीस, नौ चार क्वेश्चन मार्क। सबसे पहले तो हमें इनमें सम का लॉजिक लगाना चाहिए, लेकिन सम के लॉजिक से हो नहीं रही है कोई सा भी क्वेश्चन। नौ और पाँच चौदह और छत्तीस पचास, सात और छः तेरह और छत्तीस उनचास, इससे नहीं हो रहा। अब इन दो से हो सकता है तीसरा बनता हो, नौ फाइव जा फोर्टी फाइव, लेकिन नौ फोर जा thirty six, seven six six जा थर्टी सिक्स, यानी five minus one into nine, पांच में से एक गया चार, चार नम छत्तीस, सात में से एक गया छः और छः छंग छत्तीस, नौ में से एक गया आठ, आठ चौक बत्तीस। इस क्वेश्चन का आंसर दोबारा समझिए।
इसमें हमने क्या किया, पहली रो में से एक घटाकर अगली रो में गुणा की। पांच माइनस एक गुणा नौ, पांच माइनस एक चार, चार नम छत्तीस, सात में से एक कम किया छह, छह चंग छत्तीस, नौ में से एक कम किया आठ, आठ चौक बत्तीस। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये भी मैट्रिक्स फॉर्म का स्पेशल क्वेश्चन है क्योंकि इसमें भी फोर बाई थ्री की मैट्रिक्स है। हो सक, इन तीनों से मिलाकर चौथी रो बन रही होगी। देखते हैं कैसे बनती है। दो की गुणा चार में दो चौक आठ, आठ की गुणा छह में अड़तालीस, ऐसे तो नहीं बन रही है। हो सकता है इन दोनों नंबर को जोड़कर अगले ऊपरले में गुना कर रखी हो, छह और चार दस, दस दूनी बीस, ऐसे भी नहीं है। हो सकता है इन दोनों नंबर को ऐड करके इसमें मल्टीप्लाई कर रखी हो, छह और दो आठ, आठ चौक बत्तीस। क्या यहाँ भी ये रूल है? सात और तीन दस, दस पंजे पचास, बिल्कुल। अब इन दोनों नंबर को ऐड करके इसमें मल्टीप्लाई करनी होगी, छह और दो आठ, आठ चौक बत्तीस, सात और तीन दस, दस पंजे पचास, बारह और आठ बीस, बीस दशमलव दो सौ। इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। अब अगले क्वेश्चंस करते हैं। मैट्रिक्स फॉर्म के क्वेश्चन हमने कर लिया, अब और अलग अलग तरह के जो Missing Number के क्वेश्चन होते हैं वे क्वेश्चंस करते हैं। मैट्रिक्स फॉर्म के भी क्वेश्चंस करते हैं और एक दो। अभी तक हमने Missing Number के आठ क्वेश्चंस किए हैं, वो सभी क्वेश्चंस मैट्रिक्स फॉर्म के थे। अब हम अगले क्वेश्चंस करते हैं Missing Number में। दो टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं Missing Number में, एक मैट्रिक्स फॉर्म एक दूसरा सब टाइप में आते हैं। ट्रायंगल में आ जाते हैं, रेक्टेंगल में आ जाते हैं, ऐसे आ जाते हैं क्वेश्चंस, ऐसे आ जाते हैं। तो अब इन क्वेश्चंस को करना शुरू करते हैं। अब ऐसे क्वेश्चंस में मेन बीच का नंबर होता है, इस नंबर को कैसे बनाया जा रहा है, चौदह बारह तीन सात, क्या इन सबको जोड़ रखा है? बारह और तीन पंद्रह और सात बाईस और चौदह छत्तीस, बिल्कुल इन सभी नंबर को जोड़कर छत्तीस बनाया गया है। प्लस इन सभी में प्लस हो रहा है, बारह और तीन पंद्रह और सात बाईस और चार छब्बीस और दस छत्तीस। अब ऐसे ही इन्हें जोड़ना होगा, ग्यारह और नौ बीस और दस तीस और छह छत्तीस। अब छत्तीस में क्या जोड़ेगी चौवन हो जाए, छत्तीस में क्या जोड़ेगी चौवन हो जाए, छत्तीस में अट्ठारह जोड़ना होगा। ग्यारह और नौ बीस और सोलह छत्तीस। अब छत्तीस में क्या जोड़ेगी चौवन हो जाए, छत्तीस में एक्स जोड़ने पर चौवन हो गया, छत्तीस को उधर ले गए माइनस का हो गया, चौवन माइनस छत्तीस अट्ठारह। इस क्वेश्चन का आंसर अट्ठारह। अगला करते हैं, चार तीन दो चौबीस। अगर एक नंबर बड़ा है तीन नंबर छोटा है तो हो सकता है उनकी मल्टीप्लाई हो रही है, चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस। इसका मतलब इन तीनों नंबर की आपस में मल्टीप्लाई करके चौथा नंबर बनाया जा रहा है। चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस। क्या इसमें भी ऐसा ही है? दो दूनी चार, चार एकम चार, बिल्कुल ऐसा ही है। अब जीरो की मल्टीप्लाई छह में जीरो, जीरो की मल्टीप्लाई पांच में जीरो, तो इसका मतलब यहाँ पर जीरो ही आएगा, इसका आंसर जीरो। अगला क्वेश्चन, दो आठ सत्रह एक सौ सैंतीस क्वेश्चन मार्क। अब दो से सत्रह कैसे बनाया गया? हो सकता है मल्टीप्लाई आठ प्लस वन, दो अट्ठे सोलह और एक सत्रह। अगर आगे भी यही कंडीशन है फिर तो यही सेटिस्फाई हो जाएगी। सत्रह इंटू एट प्लस वन, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस और एक एक सौ सैंतीस, इसमें भी ऐसा ही हो रहा है। एक सौ सैंतीस इंटू एट प्लस वन, इसका आंसर एक हजार सत्तानवे। देखिए एक सौ सैंतीस into eight, eight seven, eight seven जा फिफ्टी सिक्स, पाँच कैरी, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, फाइव नाइन, एट कम एट और दस, एट वन जा एट और two ten plus one, one zero nine seven. अगला क्वेश्चन बारहवां। इस क्वेश्चन को देखने पर कुछ पता लग रहा है? बिल्कुल। आठ का वर्ग, छह का वर्ग, सात का वर्ग, आठ का वर्ग, छह का वर्ग, सात का वर्ग, तो हो सकता है आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और छह इक्कीस, ऐसे बनाया गया हो। आठ का वर्ग, छह का वर्ग, सात का वर्ग, आठ और छह चौदह और सात इक्कीस, ये किसका वर्ग? ग्यारह का, ये किसका? नौ का, और ये दस का। ग्यारह और नौ बीस और दस तीस, इस क्वेश्चन का आंसर। अब आइए वन थ्री फोर फाइव, जैसे कि मैंने अभी बताया था ऐसे क्वेश्चंस में बीच के नंबर पे फोकस करते हैं। बीच का नंबर कैसे बनाया? वन थ्री जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, इन सभी नंबर की आपस में मल्टीप्लाई करके साठ बनाया गया। एक की गुणा तीन में तीन, तीन चौक बारह, बारह पंजे साठ। अब ऐसे ही इसमें होगा तीन दशम तीस, तीस तिया नब्बे, नब्बे ही कम नब्बे, इस क्वेश्चन का आंसर नब्बे। <clears throat> दोबारा देखिए, स्पेशली जो ऐसे क्वेश्चंस होते हैं और ऐसे होते हैं, ऐसे होते हैं, इनमें ज्यादातर मल्टीप्लाई होती है। जैसे इसमें मल्टीप्लाई करके बीच का नंबर बनाया गया, ऐसे ही इसमें प्लस करके बीच का नंबर बनाया गया, और इसमें मल्टीप्लाई करके हो रहा था। इसमें डायरेक्ट लॉजिक था वर्ग का, और इसमें मल्टीप्लाई प्लस हो रहा था। अब कुछ कुछ क्वेश्चंस और करते हैं। हमने तेरह क्वेश्चंस किए हैं, अब दो क्वेश्चंस और करते हैं। इस क्वेश्चंस को देखने पर कुछ समझ आ रहा है? बिल्कुल, ये वर्ग के पास के नंबर है। ग्यारह का वर्ग प्लस वन, दो का वर्ग प्लस वन, तीन का वर्ग प्लस वन, सात का वर्ग प्लस वन। यहां पर क्या आएगा? दो तीन सात ग्यारह। कुछ समझ आया? दोबारा पढ़ो, दो तीन सात ग्यारह। बिल्कुल, ये सभी अभाज्य संख्याएं हैं, ये सभी अभाज्य संख्याएं हैं। अभाज्य संख्याएं उनको कहते हैं जो संख्याएं एक और खुद के अलावा किसी से डिवाइड नहीं होती है। तो इसका मतलब दो तीन के बाद पांच अभाज्य संख्याएं होता है। तो यहाँ पर पांच का वर्ग प्लस वन, यानी पांच का वर्ग पच्चीस और एक छब्बीस, इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का नंबर है फिफ्टीन, पंद्रह। तीन, चार, सात, ग्यारह, सत्ताईस, चौसठ, तीन सौ तैतालीस। क्या कुछ समझ आ रहा है? तीन का रिलेशन सत्ताईस से, तीन का क्यूब सत्ताईस, चार का क्यूब चौसठ, सात का क्यूब तीन सौ तैतालीस। इसका मतलब यहां पर ग्यारह का क्यूब आएगा, ग्यारह का क्यूब तेरह इकतीस। इस क्वेश्चन का आंसर डी। देखिए जो हमने यूनिट चला रखी है प्रॉब्लम बेस्ड ऑन नंबर, इसमें पांच टॉपिक है। हमने कल नंबर सीरीज किया, आज मिसिंग नंबर किया। इस यूनिट की बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करने की जरूरत होती है। हमने बहुत कम क्वेश्चंस कराए हैं अभी, हम फिर भी क्वेश्चंस कराएंगे, लेकिन अगर किसी को इस यूनिट की अलग से प्रैक्टिस करनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का चैनल का लिंक है, उसे फॉलो कर सकते हैं। वहां पर हम प्रैक्टिस सेट्स, नोट्स आदि डालते रहेंगे। हम इन दोनों टॉपिक की और भी टॉपिक की प्रैक्टिस सेट्स प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस डालते रहेंगे, वहाँ उस चैनल को फॉलो कर सकते हो आप।